हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आप सबका मेरे चैनल पे जिसका नाम है learn Punjabi with Manjeet. Friends, आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए एक नई वीडियो और वीडियो में है परिवार से, फैमिली से रिलेटेड कुछ वाक्य कि किस तरह की फैमिलीज़ होती हैं, उन सबसे रिलेटेड हम कुछ वाक्य बनाएंगे। सबसे पहले है, हर इंसान की ज़िंदगी में परिवार का खास महत्व होता है, तो इसको हम पंजाबी में बोलेंगे ਹਰ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਖਾਸ ਮਹੱਤਵ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਹਰ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਖਾਸ ਮਹੱਤਵ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। तो आप ध्यान से पंजाबी की वर्डिंग भी सुनिए। नेक्स्ट है, हमारे यहाँ दो परिवार तरह के परिवार होते हैं, तो इसको हम बोलेंगे ਸਾਡੇ ਇੱਥੇ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। ਸਾਡੇ ਇੱਥੇ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। नेक्स्ट सेंटेंस है हमारा, भारत में इकहरे और सम्मिलित परिवार होते हैं, तो हम इसको बोलेंगे ਭਾਰਤ ਵਿੱਚ ਇਕਹਿਰੇ, ਇਕਹਿਰੇ मीन्स सिंगल जो न्यूट्रल फैमिलीज़ हैं, और और के लिए ਅਤੇ, ਸਾਂਝੇ ਪਰਿਵਾਰ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। सम्मिलित के लिए या फिर जॉइंट फैमिली के लिए हम यूज़ करते हैं ਸਾਂਝੇ, तो ਸਾਂਝੇ परिवार होते हैं। ज़्यादातर लोग इकहरे परिवार में रहते हैं। आजकल जैसे कि हमें पता ही है कि मोस्टली लोग जो हैं वो न्यूट्रल फैमिलीज़ पसंद करते हैं, तो उसी में रहते हैं। तो इसको हम बोलेंगे ज़्यादातर ਲੋਕ ਇਕਹਿਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ। ज़्यादातर ਲੋਕ ਇਕਹਿਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ। तो नेक्स्ट है हमारा सेंटेंस, सम्मिलित परिवार देखने को कम ही मिलते हैं। ये आजकल की कंडीशन है हमारी कि हमें ऐसे परिवार जो जॉइंट फैमिलीज़ हैं वो कम मिलती हैं, तो इसको हम बोलेंगे ਸਾਂਝੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਘੱਟ ਹੀ ਮਿਲਦੇ ਹਨ। कम के लिए हम वर्ड यूज़ करते हैं ਘੱਟ। मेरे पड़ोसी सम्मिलित परिवार में रहते हैं, तो हम इसको बोलेंगे ਮੇਰੇ ਗੁਆਂਢੀ ਸਾਂਝੇ ਪਰਿਵਾਰ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ या फिर ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ये ਨੇ और ਹਨ दोनों एक ही तरह, इनका दोनों का सेम मतलब है। ਮੇਰੇ ਗੁਆਂਢੀ ਸਾਂਝੇ ਪਰਿਵਾਰ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ। नेक्स्ट है सेंटेंस, सम्मिलित परिवार में रहने के बहुत फ़ायदे होते हैं, तो हम इसको बोलेंगे ਸਾਂਝੇ ਪਰਿਵਾਰ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣ ਦੇ ਬਹੁਤ ਲਾਭ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। यहाँ पे फ़ायदे भी यूज़ कर सकते हैं और दूसरा वर्ड है लाभ। ਸਾਂਝੇ ਪਰਿਵਾਰ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣ ਦੇ ਬਹੁਤ ਲਾਭ ਹੁੰਦੇ ਹਨ, होते हैं, इसको हम बोलेंगे ਹੁੰਦੇ ਹਨ। सामने वाले घर में एक बूढ़ा रहता है, तो हम इसको बोलेंगे ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਲੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬੁੱਢਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। बूढ़ा को हम बोलते हैं ਬੁੱਢਾ और बूढ़ी को बोलेंगे ਬੁੱਢੀ, तो ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਲੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬੁੱਢਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। नेक्स्ट, उस बूढ़े के पांच बच्चे थे। ये पास्ट की बात हो गई तो हम इसको बोलेंगे उस बुढ़े दे पंज बच्चे सी। जहाँ पे भी पास्ट की बात होती है तब हम थे के लिए यूज़ करते हैं सी। उस बुढ़े दे पंज बच्चे सी। उनके बच्चे उनका बिल्कुल आदर नहीं करते थे, तो हम इसको बोलेंगे उनके, उसके लिए हम यूज़ करते हैं उन्ना। उन्ना दे बच्चे उन्ना दा सत्कार नहीं करदे सी। उन्ना दे बच्चे उन्ना दा बिल्कुल सत्कार नहीं करदे सी। आदर के लिए सत्कार। नेक्स्ट है बच्चों के पास बड़ों के लिए समय ही नहीं, तो हम इसको बोलेंगे बच्चियां कोल। जब भी हिंदी में बच्चों ओं वाले सेंटेंस वर्ड होते हैं तो इसके लिए हम यूज़ करते हैं इयां। बच्चियां, बच्चियां कोल वड्डियां लई समां ही नहीं। जिस तरह बड़ों वर्ड आया तो हम इसको बोलेंगे वड्डियां। तो फ्रेंड्स ये थी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फ्रेंड्स आपका सहयोग ही इस चैनल को और आगे ले जा सकता है। अगर आप जितना इसको वॉच करते हैं, शेयर करते हैं हमारे लिए, उतना ही हम इस चीज़ के लिए मैं आपका thanks करूंगी, धन्यवाद करूंगी कि आप वीडियोस देखते हैं और आगे शेयर करते हैं। तो thank you so much friends.